दर्शो का नमस्कार MNS News Live में आप सभी का स्वागत है बुरे दोर से गुजर रहा पाकिस्तान बिजली कमपने ने दी इमरान के दफ्तर का कनेक्शन काटने की धंकी आर्तिक बदहाली से जूज रहे पाकिस्तान की प्रधान मंत्री इमरान खान को अपने दफ्तर का बिजली भील नहीं चुकाने की कारण शर्मेंदिगी का सामना करना पड़ रहा है इसलामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कमपनी ने प्रधान मंत्री कारेले को नोटिस भेज कर धंकी दी है कि बगाया नहीं चुकाने पर बिजली काट दी जाएगी पाकिस्तान को भारत का दो टू जवाब माहुलना भीगाड इमरान खान के मंत्री विदेश मंत्राले के प्रवक्ता रविश कूमार ने कहा कि भारत के आंतरिक मामलों पर पाकिस्तानी नेताओं के हालिया बयानों की हम कड़ी निंदा करते हैं यहां बहुत गयर से मिताराना बयान है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की मंत्री शेक्ष रशीद पर भारत का बयान माहोल को खाराप करने की कोशिश में दिया गया है पीछी दमबरम को पासी दमबर तक एड़ी की गिरफतारी से रहात सुप्रिम कोट ने आयनेक्स मिडिया मनी लॉंडरिंग मामले में पूर्व ग्रह मंत्री पीछी दमबरम को एड़ी की गिरफतारी से पासी दमबर तक रहाते दी है कोट ने पीछी दमबरम की आगरिम जमानत की याची का पर फैसला पासी दमबर तक के लिए सुरक्षित रख लिया है केजरिवाल सरकार का एलान इस दिन से दिल्ली में महिला है डिटीसी बसों में करसकी की फ्रियात्रा दिल्ली की परिवान मंत्री केलाज गालोत ने गुरुवार को कहा कि डिटीसी और कल्स्टर बसों में महिला यात्री मुफ्त में सफर कर सकती है इसके लिए कंड़क्टरों के पास पासेस मौजूद रहेंगे MNS News लाइकी खबरे देखने के लिए आज ही Play Store से MNS Indie app डाउनलोड कीजे और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजे दन्यवार